हेलो फ्रेंड्स, आज की तारीख में लोग इंटरनेशनल ब्रांड्स को प्रेफर करते हैं, जैसे फॉसिल हो गया, डीजल हो गया, क्योंकि सबका मानना है कि इनमें हैवी कलेक्शन आती है। लेकिन टाइटन आपके लिए लेके आया है बहुत ही बढ़िया और हैवी कलेक्शन। लुक आपके सामने है। टाइटन का ये ऑक्टेन सीरीज है। ऑक्टेन सीरीज टाइटन में टॉप हैवीएस्ट कलेक्शन में माना जाता है। आज इस वीडियो में हम आपको टाइटन की ऑक्टेन सीरीज का टाइम कॉन्फ़िगरेशंस और उसके फीचर के बारे में जानकारी देंगे। सबसे पहले इस वॉच में अवेलेबल है डेट। यहाँ आप देख सकते हैं थर्टी फर्स्ट शो हो रहा है, ये आपको डेट मेंशन कर रहा है। इसके अलावा ये तीन फीचर्स और दिए हुए हैं। तीन जो इसमें फीचर्स हैं, ये क्रोनोग्राफ है, ये मिली सेकेंड्स, ये सेकंड्स एंड ये minutes. Milli second, minute, second chronograph features है, यानी आपको एक माइलस्टोन से दूसरे माइलस्टोन तक जाना है तो उसकी जो दूरी तय करनी है ये उसके लिए ट्रैक आउट करता है। ये कई ऐसी लोकेशंस पे ट्रैक आउट किया जाता है, इसका यूजेस होता है। यहाँ पे जैसे आप रनिंग में कह सकते हैं, इसके अलावा आप कह सकते हैं कि क्लाइंबिंग हो गया, इन सभी लेवल्स पे इनकी यूजेस होती है। इस फीचर को यूज कैसे करना है, इसके लिए आपको ये टॉप जो क्रोनोग्राफ का फीचर का बटन दिया हुआ है वन टू थ्री, इसको यूज कैसे करना है, इसके लिए आपको ये बटन दिए हुए हैं दो, यहां से आपने इस फीचर्स को ऑन करना है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे मिली सेकंड की नीडल्स मूव हो रही है। इसके अलावा नीचे ये सेकंड की नीडल्स है, ये भी यहाँ पे मूव हो रही है। जैसे ही वन मिनट का आप लेवल रीच करते हैं, यहाँ से भी नीडल मूव होगी। जब आप अपने माइलस्टोन पर रीच कर गए तो आप इसे यहीं से स्टॉप करेंगे। अगर आपने यहां से स्टॉप किया और बाद में रीसेट करना होगा तो रीसेट करने के लिए फिर से इस बटन को प्रेस करना है और दोबारा से मतलब सेटिंग्स ऑन करके फिर रीसेट होगा। तो डायरेक्ट है, आप यहां से इसे स्टॉप करें। स्टॉप करने के बाद आप अपना जो भी सेटिंग्स चेक करनी है, सेटिंग चेक करने के बाद आप यहां से इसे रीसेट कर सकते हैं। ये आप देख रहे हैं बिल्कुल रीसेट हो गया। इसके बाद आपको दिखा देते हैं टाइम्स कैसे सेट करना है। टाइम सेट करने के लिए ये क्राउन है, क्राउन में दो स्टेप दिए होते हैं। फर्स्ट स्टेप आपको जो अपर स्टेप है यानी सेकंड स्टेप है वो करना है। उसके बाद आपको टाइम सेटिंग करनी है। टाइम सेटिंग मैंने आपको हर बार बताता हूँ 24 आवर्स के अकॉर्डिंगली सेट करना है। जैसे ही आपका टाइम सेट हो गया, इसके बाद आपने सेंटर लॉक पे जाना है।
सेंटर लॉक से आप ऐसे स्लाइड करेंगे नीचे की तरफ तो जो डेट होगी करंट उस डेट को सेट कर लीजिए। आपने अपर साइड पे स्लाइड नहीं करना, आइदर जो इंटरनल नीडल्स की सेटिंग होती है वो सब क्रैश आउट हो जाएंगी और आपकी वॉच प्रॉब्लम कर सकती है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, यहां से दो लॉक दिए हुए हैं, सेंटर से आपने डेट सेट करनी है, जो बाहर का लॉक है अपर लॉक है वहां से आपने टाइम की कॉन्फ़िगरेशन 24 आवर्स के अकॉर्डिंगली सेट करनी है। ये क्रोनोग्राफ फीचर्स है, यहाँ से आपने क्रोनोग्राफ ऑन और ऑफ करना है और यहाँ से रीसेट होगा। यहाँ जो कॉपर का बटन दिया हुआ है यहाँ से ऑन और ऑफ होगा, ये देखिए ऑन, यहीं से ऑफ, यहाँ से रीसेट। तो ये आपके टाइटन ऑक्टेन्स, अगर आप इसे वियर करेंगे, वियर करने में भी ये आपको बहुत ही बेहतरीन लगेगी। आप इसकी बैक साइड पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन किया हुआ all stainless steel. It's mean that कि अकेला बैक कवर ही नहीं बल्कि इसका चेन से लेके जो इसका मेटल है ये सारा स्टेनलेस स्टील है, इसके ऊपर प्लेटिंग की हुई है, इसलिए ये आपको किसी तरह का कोई रैशेस नहीं करेगा, वियर करने में सॉफ्ट होगा और आपको किसी तरह का कोई इश्यू नहीं आएगा और 100 मीटर वाटर रेसिस्टेंट है। तो ये टाइटन का वॉच अगर आपको बाय करना हो टाइटन की, और ऑन वेबसाइट पे जाएं titan dot C O dot in.